merge इसके नाम से पता चल रहा है ये कुछ merge करने वाला है, कुछ जोड़ने वाला है, लेकिन पहले ब्रेक तो हो जाए तब तो जोड़ा जाए। और एक array जो होता है वो पूरा का पूरा array होता है जो ब्रेक ब्रेक नहीं, अभी ब्रोक ब्रोक नहीं होता वो। अभी जैसे कि मैं आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पे ऐसे इतने सारे ब्लॉक्स हैं, ये देखो ये array मान लेते हैं, ये जीरो नंबर वाला, ये वन, ये टू, ये three, then four, five, six, seven, eight and nine, total ten blocks हैं। आपने मान लेते हैं यहाँ पे कोई डेटा रखा, जैसे कि मैं बोल देता हूँ यहाँ मैंने फिफ्टीन रखा, यहाँ टू रखा, यहाँ वन रखा, eighteen, seventy six, ninety five, three, thirteen, twelve और एट, ये है मान लेते हैं array. और अगर आपको इसको merge sort इस पे अप्लाई करना है तो आपको इस array को सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, ब्रेक करना पड़ेगा अलग-अलग पार्ट्स में। अगर आपको इसे ब्रेक करना है अलग-अलग पार्ट्स में तो ब्रेक कैसे करेंगे, सबसे पहले सबको कर दो ब्रेक। मतलब मैं ऐसे कर देता हूं, यहाँ पे यहाँ लिख देता हूँ फिफ्टीन। पहले तो आप चाहिए तो दो हाफ पार्ट में करो ब्रेक, दो हाफ पार्ट में ब्रेक अगर करते हो, जितना भी जो भी साइज है डिवाइडेड बाय टू कर दो, दो हाफ पार्ट में ब्रेक हो जाएगा। और जैसे ही दो हाफ पार्ट में ब्रेक होगा, चाहिए तो मैं उसको इतने पार्ट को कॉपी कर लेता हूँ, और जो बचा हुआ पार्ट है, मैं प्रोग्राम नहीं बता रहा हूँ तो इंडेक्स की कोई ज़रूरत है नहीं यहाँ पे, लेकिन मैंने लिख दिया। लेकिन एक चीज़ है, जब ब्रेक हो रहा है उसके बाद क्या हो जाएगा, merge हो जाएगा। तो डिवाइड एंड कॉन्कर टेक्निक को तो ये भी फॉलो कर रहा है, डिवाइड करो फिर उसे जोड़ो, वही टेक्निक जैसे quicksort होता था वो भी डिवाइड एंड कॉन्कर टेक्निक पे ही काम करता है, ये भी वैसे ही करता है। हाँ, लेकिन इसका algorithm बड़ा आसान लगेगा, लेकिन जब प्रोग्राम की बात आएगी तो इससे टफ प्रोग्राम कोई होगा भी नहीं, इससे टफ प्रोग्राम आपको नहीं मिलने वाला कोई भी। मैं आपको एक दो चीजें आसान बताने वाला हूँ, आज मेरा एक वीडियो मैं डालूंगा, उसमें बहुत सारी चीजें बताऊंगा कि आप क्या-क्या कर सकते हो, कहाँ से पढ़ सकते हो, कहाँ, बहुत सारी चीजें हैं, वो मैं जब वीडियो डालूंगा आज तब देख लेना। आ, उसके बाद देखो यहाँ पे इसको भी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे दो पार्ट में कॉपी करता हूँ, चाहे इतना करो चाहे इतना करो। टोटल कितना है, पांच, फाइव डिवाइडेड बाय टू करोगे तो क्या आएगा, टू ही आता है। तो पहले दो को कॉपी कर लो इस तरीके से, और बचा हुआ जो बचेगा मतलब कौन सा, ये इतना, इसको भी कॉपी कर लो इस तरीके से, देखिए ये हो गया। उसके बाद फिर से सेम इसके भी साथ यही करो, पहले दो कॉपी कर लो, ये देखो दो किधर है, इधर है, और उसके बाद फिर ये तीन कर लो।
इस तरीके से हो गया। उसके बाद फर्दर हम इसे डिवाइड करेंगे, और जब हम इसे और डिवाइड करेंगे, जनरली होता क्या है कि आप इसको और भी डिवाइड कर सकते हो दो पार्ट में और दो पार्ट में। मतलब मैं इसको करूंगा तो ये सिंगल हो जाएगा। और जनरली और किताबों में और कैसे होता है, क्या करते हैं वो, इसको एक करते हैं, इसको अलग करते हैं, इसको अलग करते हैं, ऐसा भी करते हैं, वो भी गलत नहीं है। मतलब क्या करना है कि ये दो अलग कर दो, ये दो अलग कर दो, ये सिंगल रहने दो, चलता है। फिर उसके बाद यहाँ से दो अलग कर दो, यहाँ से दो अलग कर दो, यहाँ से एक अलग कर दो, ऐसे भी चलता है। तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं। या तो पहले ही केस में क्या किए होते, आ, इतना अलग किए होते, इतना आ, हाँ ठीक है ना, वैसे भी चल जाएगा, ठीक है। तो अभी देखो इसके आगे मैं जा रहा हूँ यहाँ पे। इसके बाद मैं यहाँ पे क्या करूंगा, इसको और डिवाइड करूंगा तो ये हो जाएगा फिफ्टीन, टू अलग कर दिया, फिर ये हो जाएगा वन, एटीन और सेवेंटी सिक्स साथ में रहेगा, लेकिन उसके बाद वाली स्टेप में अलग होने ही वाला है तो उसको भी अलग करके ही लिख रहा हूँ। नाइन्टी फाइव, थ्री, उसके बाद थर्टीन, उसके बाद ट्वेल्व और एट अलग हो जाएंगे, लेकिन ट्वेल्व और एट बाद में एक तो वो भी सेपरेट होने ही वाले हैं, तो उसको भी पहले ही कर देता हूँ। एक स्टेप हमारी बच गई, यहां तक हो गया। इसके बाद देखो, इसके बाद मैं क्या करता हूँ, अभी रहने देता हूँ, अभी बढ़ाई। इसको अब merge करना, याद रखना जब आप merge करते हो इन्हें तो आपको इस बात का ध्यान रखना है merge करते समय कि पहले दो merge करने, फिर दो, फिर दो, फिर दो, फिर दो, ऐसी पेयर होनी चाहिए merge करने के लिए। तो चलो ये दोनों की पेयर सबसे पहले merge होगी। हाँ, लेकिन merge करते समय इस बात का ध्यान रखना, जो छोटा होगा वो लेफ्ट में जाएगा और जो बड़ा होगा वो राइट में आएगा। तो इससे क्या होगा, ये हो जाएगा टू फिफ्टीन ना, और ये हो जाएगा वन एटीन, ये हो जाएगा सेवेंटी सिक्स नाइन्टी फाइव, ये हो जाएगा थ्री थर्टीन, ये हो जाएगा एट ट्वेल्व। ऐसे मतलब आपने इतनी प्रोसेस कर दी, अब ये आपकी नई प्रोसेस, यहां तक तो अलग था, अब ये हम यहां तक हमने क्या किया था, यहां तक हमने ब्रेक किया था, डिवाइड कर दिया था सबको। अभी हम कॉन्कर करने जा रहे हैं, यहाँ पे merge करने जा रहे हैं, डिवाइड एंड merge. अब उसके बाद जब ये दोनों merge करने जाओगे तो आपको क्या करना है, इस डेटा को इससे और इससे कंपेयर करना है, दोनों से करना है। तो सबसे पहले चार ब्लॉक मैं बना लेता हूं, यहाँ पे चार डेटा है, टू को कंपेयर कर रहा हूं सबसे पहले किससे, इससे।
तो आपको पता चाहिए, ये तो ऑलरेडी merge है ना, इससे मत करना, ये तो कर चुके थे पिछले ही स्टेप में, इससे नहीं, इससे। तो पता चला कि वन छोटा है तो वन पहले आएगा। फिर उसके बाद टू को कंपेयर करोगे इससे, पता चला टू ही छोटा है तो इधर टू आएगा। फिर फिफ्टीन को चेक करोगे इससे, कोई दिक्कत नहीं है, फिफ्टीन, फिफ्टीन को इससे चेक करोगे नहीं, तो ये सही है, तो पहले फिफ्टीन ही आएगा और बाद में एटीन आएगा। ठीक है, ये हो गया। उसके बाद अब ये दोनों की बारी है, फिर चार ब्लॉक बना लेता हूं यहाँ पे। सेवेंटी सिक्स को कंपेयर करोगे पहली बार किससे, थ्री से, तो पता चला थ्री छोटा है। उसके बाद सेवेंटी सिक्स को कंपेयर करोगे किससे, थर्टीन से, पता चला थर्टीन छोटा है। फिर नाइन्टी फाइव को कंपेयर करोगे अब, लेकिन हाँ अभी ये सेवेंटी सिक्स इधर आएगा, इधर आ जाएगा वो। फिर नाइन्टी फाइव को कंपेयर करोगे, किसी से कोई बचा ही नहीं क्योंकि सब अंदर आ चुके हैं, ये हो गया। और लास्ट में एट और ट्वेल्व तो एज इट इज रहने वाले हैं। उसके बाद अब ये दोनों कंपेयर होंगे, जब ये दोनों कंपेयर होंगे merge करते समय, तो इसका पहला चेक होगा इसके साथ। टोटल आठ ब्लॉक्स बना ही लेता हूं मैं यहाँ पे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ हो गए क्या आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ हो गए। अभी मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, ये जो पहला है इसको कंपेयर करूंगा इसके साथ, तो यहाँ पे मुझे तो कोई प्रॉब्लम है नहीं, तो इधर ये आ गया। फिर उसके बाद इसी वन को, अब वैसे भी इसी वन को आपको किससे चेक करना पड़ेगा, इससे, किससे, इससे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये यहाँ नहीं लिखना है, फिर आपका ये वन हो चुका है ना, यहाँ पे अंदर आ गया तो। लेकिन हाँ मैंने एक गलती और की, हाँ ठीक है ना, आप वैसे भी समझ सकते हो। इस वन को इससे कंपेयर किया, ये अंदर आ गया, इसका खेल खत्म। फिर इस टू को कंपेयर किया इस थ्री के साथ, टू अंदर आ गया, इसका भी काम खत्म। फिर इस फिफ्टीन को कंपेयर किया इस थ्री के साथ, तो पता चला अरे थ्री छोटा है, तो थ्री अंदर आएगा। और उसके बाद फिफ्टीन को थर्टीन से किया गया, थर्टीन आ गया, और जब थर्टीन इधर आ गया, फिर फिफ्टीन को सेवेंटी सिक्स से, तो फिर फिफ्टीन आया। अब एटीन को चेक किया गया, थ्री थर्टीन तो हो चुके हैं, सेवेंटी सिक्स है, एटीन को सेवेंटी सिक्स से करोगे तो एटीन आ जाएगा, seventy six ninety five as it is आ जाएंगे। और लास्ट में कौन है, एट और ट्वेल्व। ठीक है, ऐसे ही आपको कैलकुलेशन करना है। और एट और ट्वेल्व में फिर इस वन को कंपेयर करोगे आप इस एट के साथ, लेकिन अभी सबसे पहले आपको क्या करना है, ब्लॉक बना लेना है टोटल टेन। तो मैं यहाँ पे टेन ब्लॉक्स बना लेता हूँ। ये एक दो तीन चार पाँच, फिर छः सात आठ नौ हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। हाँ, इस वन को कंपेयर किया इस एट से, कोई दिक्कत नहीं। फिर इस टू को कंपेयर किया इस एट से, कोई दिक्कत नहीं। इस थ्री को कंपेयर किया इस एट से, थ्री आ गया। फिर इस फिफ्टीन को कंपेयर किया एट से, तो एट छोटा है।
हाँ थर्टीन को किया एट से तो इधर एट आ गया। उसके बाद थर्टीन को कंपेयर किया गया इस ट्वेल्व से तो ट्वेल्व इधर आया। फिर थर्टीन को कंपेयर, हाँ थर्टीन हो गया, अभी कंपैरिजन हो गया, बाकी सब एज इट इज लिख लो, खत्म हो गए ना सारे। बस ये ऐसे होता है merge sort.